पूलकोल कोस्ट सोन भाद्र रावर्स गंज में नरेंद्र मोधी जी का ये संबोधन जनता के साथ जनसभा करने के बाद वो अपने गंतव दिक चले गए लेकिन यहां पर जो जनता है काफी उत्साह के साथ काफी खुश्यूंबा मिजाज में जो उनकी भीड है कम होने का नाम नहीं ले रही है हमारे साथ कई साती यहां पर मौझूद है सार प्रसाम आपसे बात करेंगे नाम क्या आपका सुनेल सुनेल आप भी नरिंद्र मोधी को देखने आए तो कश्ट नहीं हुआ आने में कश्ट नहीं हुआ तो नरिंद्र मोधी को देखा आपने तो आपने यह पूरा माला वाला यह जो जंड़ा वंड़ा लिया हुआ है इतना कुछ क्यों किया? अच्छा लगता है उंको अच्छा लगता है नरेंद्र मोधी जी के बारे में आप क्या सूशते हो? बहुत अच्छा परदान मंतरी है अच्छा तो अभी आपकी उमर क्या हो गई? बीस साल हो गई वोट आप दोगे इस बार? अच्छा लगता है देश के हित में नरेंद्र मोदीजी सही नेता है नरेंद्र मोदी जी कुछ कहना चाहोगे वह को बहुत अच्छी बात है कई सारे साथी इमार साथ जुड़े हुए आपका नाम क्या है आनन आनन आपने भी देखा वजन सब्चाना चाहिए वह बड़ अच हैं ज़कष पर नहीं करते हैं मतलब जिसको सब्सक्राइब कर दिया कि मतलब गरी जाती बना दिया तो पर को जवाब नहीं है और फिर से अब युवा हो, आपको क्या लगता है? आमको लगता है कि इस बात देश का प्रधान मंत्री दरेन मोदी को ही होना चाहिए? अरे होना ही है. यदि कोई और होता है तो क्या होता? होगा इने, ऐसा होएगा इने. लोगी मोदी जिन्दाबाद, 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 यहां पर युवा आपकी बार भी अगले 5 साल आएगा उसके बाद भी मोजी सरकार आएगा बार बार मोजी सरकार आएगा चलिए ये सबी हमारे साथ जुड़े आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद जैन्दु बर्मन के साथ मैं दिन इश्कुमार पोलखोल पोस्ट चैन्द और हां इस तरह क इंट्रेस्टिंग न्यूज देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और हां साथ ही बताते जाएगे 2019 की राजनीति से जुड़ी हुई तत्काल की न्यूज देखने के लिए चैनल को जरूर सस्क्राइब करें साथ ही घंटी का बटन जवर दवाए इससे नई अपडेट आपको समय पे मिलता रहे है